नमस्कार, आप देख रहे हैं इकॉनमी का हिसाब किताब और मैं हूं अनिंद्यो चक्रवर्ती। अभी हाल ही में जो दिल्ली के चुनाव हुए, आप जानते हैं, उसमें बीजेपी ने अपना तोप नेता छोड़ दिया था, Yogi Adityanath, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री। वो ना सिर्फ हिंदू हृदय सम्राट हैं, इंडिया टुडे की सर्वे की मानो तो Yogi Adityanath देश के सबसे बेहतरीन मुख्यमंत्री हैं, best performing chief minister. Yogi ji की सबसे बड़ी उपलब्धि अगर कोई है तो ये है कि मंदिर वही बन रहा है और जल्दी बन रहा है। मंदिर तो बना रहे हैं पर नौकरी और रोजगार नहीं दे पा रहे हैं। सबसे अच्छे मुख्यमंत्री की नौकरी देने का कैसा रिकॉर्ड है, उसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। उत्तर प्रदेश की जनसंख्या अभी लगभग 23 करोड़ है और उसमें से दो तिहाई यानी लगभग 15 करोड़ लोग वर्किंग एज के हैं, यानी 15 से 65 साल के बीच, जिस उम्र में लोग काम करते हैं। लेकिन इनमें से सब लोग काम ढूंढते नहीं हैं। जैसे कि कुछ पढ़ रहे होते हैं, स्टूडेंट होते हैं, जो औरतें दिन रात कमर तोड़कर घर का काम करती हैं, उनका काम काम नहीं माना जाता क्योंकि उनके हिस्से कोई पैसे नहीं आते हैं, उनको पैसे नहीं मिलते हैं। और बहुत लोग ऐसे होते हैं जो कोई कई सालों तक काम ढूंढते गए लेकिन उनको काम नहीं मिला, तो उन्होंने हाल ही छोड़ दिया और काम ढूंढना ही बंद कर दिया। उत्तर प्रदेश में जो लोग एक्टिव तरीके से काम ढूंढ रहे हैं या कहीं काम में लगे हुए हैं, उनकी संख्या सिर्फ साढ़े पाँच करोड़ के आसपास है। मतलब पंद्रह करोड़ वर्किंग एज में लोग हैं, लेकिन उनमें से दस करोड़ काम ही नहीं ढूंढ रहे हैं। जैसे मैंने आपको कहा, इनमें से बहुत सारे स्टूडेंट हैं या गृहिणी हैं, लेकिन मैं आपको गारंटी देकर कह सकता हूं कि इनमें कम से कम तीन करोड़ लोग ऐसे होंगे जिन्होंने काम मिलने की आशा ही छोड़ दी है, उनका उम्र निकल गया है और काम नहीं मिला है। और जो साढ़े पाँच करोड़ लोग लेबर फोर्स में सक्रिय रूप से हिस्सा ले रहे हैं, उनमें से लगभग दस प्रतिशत यानी पचास से पचपन लाख लोगों के पास रोजगार नहीं है। मतलब उत्तर प्रदेश में कम से कम साढ़े तीन करोड़ लोग ऐसे होंगे जो या तो बेरोजगार है या उनको इतने सालों से काम नहीं मिला कि अब उन्होंने नौकरी की आशा ही छोड़ दी है। अब उन बेरोजगार युवाओं की बात करते हैं जो पढ़े लिखे हैं, जिसको अंग्रेजी में एजुकेटेड अनएम्प्लॉयड कहा जाता है। उत्तर प्रदेश में चौंतीस लाख ऐसे पढ़े लिखे नौजवान हैं जो नौकरी ढूंढ तो रहे हैं लेकिन उनको नौकरी नहीं मिल रही है। ये सात फरवरी का डेटा है जो योगी सरकार के श्रम मंत्री स्वामी प्रसाद मौर्य ने खुद विधानसभा में पेश किया है। इससे पहले जुलाई 2018 में लगभग 21 लाख शिक्षित युवा बेरोजगार थे। इसका मतलब डेढ़ साल में पढ़े लिखे लोगों में बेरोजगारी डेढ़ गुना से ज्यादा बढ़ गया है।
और जिनको नौकरी मिली भी है उन नौकरियों में पढ़े लिखे होने का उन्हें कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा है। द प्रिंट वेबसाइट में 23 जनवरी को एक रिपोर्ट छपा था जिसमें बताया गया है कि उत्तर प्रदेश में ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट, मतलब जिन्होंने बीए एमए किए हुए हैं, ऐसे यंग लोग फैक्ट्री में मजदूरी का काम कर रहे हैं। 10-12 घंटे काम के लिए महीने में 5-6 हज़ार रुपए उनको मिल रहे हैं। अब कहीं नौकरी नहीं है तो जो मिल रहा है वही करना पड़ेगा। ऐसे बहुत सारी रिपोर्ट आपको इंटरनेट पर मिल जाएंगे, इंडिपेंडेंट वेबसाइट पर, जैसे कि NewsClick, जहां अभी भी असली पत्रकारिता हो रही है। हर शाम अगर आप गोदी मीडिया वाले न्यूज़ चैनल पर पाकिस्तान और शाहीन बाग का डीएनए टेस्ट देखेंगे ना, तो देश में क्या हो रहा है ये आपको कभी पता नहीं चलेगा। खैर, योगी सरकार के नए बजट में, जो कि अभी 18 फरवरी को पेश हुआ है, उसमें साफ झलक दिख रहा है कि उत्तर प्रदेश की सरकार भी मानती है बेरोजगारी एक बहुत बड़ी समस्या है। इसलिए इस बार योगी सरकार ने दो नए स्कीम चालू किए हैं। पहला है मुख्यमंत्री शिक्षुता प्रोत्साहन योजना, जिसके चलते अस्सी हजार से ज्यादा युवाओं को स्किल ट्रेनिंग के साथ साथ पच्चीस सौ रुपये महीने का भत्ता मिलेगा और फिर उनको नौकरी दिलाने की जिम्मेदारी भी सरकार की होगी। एक और स्कीम है जिसका नाम है युवा उद्यमिता विकास योजना, यानी कि युवा। इसके अंदर यूपी के हर एक जिले में एक युवा हब बनेगा और सरकार का दावा है कि एक लाख से ज़्यादा युवाओं को अपने खुद का बिजनेस खोलने के लिए सहायता दिया जाएगा और एक साल तक फंडिंग भी दी जाएगी। दोनों स्कीम मिला लीजिए तो ज़्यादा से ज़्यादा दो लाख लोगों को रोज़गार मिलेगा इससे। याद कीजिए, मैंने इस वीडियो के शुरू में ही कहा था आपको कि उत्तर प्रदेश में लगभग 50 से 55 लाख लोग बेरोजगार हैं और इनमें से 33 से 34 लाख पढ़े लिखे बेरोजगार हैं। इनमें से सिर्फ 2 लाख लोगों का रोजगार का इंतजाम किया जा रहा है, यानी कि हर 100 बेरोजगार में से सिर्फ 4 के लिए इंतजाम किया जा रहा है। इसका एक कारण और भी है, किसी को काम मिले तो वो सोचता है कि भैया मैं अपने बलबूते पर कमाई कर रहा हूँ, अपना घर खुद चला रहा हूँ। लेकिन अगर सरकार सीधा उनके हाथ में पैसा दे दे, जैसे पीएम किसान में सालाना 6000, पीएम आवास योजना में घर बनाने के लिए पैसे, उज्ज्वला में रसोई गैस खरीदने का पैसा, तो फिर वो सरकार के ऋणी हो जाते हैं। वो कहते हैं कि हमें ये मोदी ने दिया है, ये योगी ने दिया है या ये केजरीवाल ने दिया है। और जब वो वोट देने जाते हैं तो उन्हें यही बात याद रहती है। इसीलिए चाहे मोदी सरकार हो, योगी सरकार हो या केजरीवाल सरकार हो, सभी सरकार लोगों को सीधा मुफ्त की चीज़ें देना चाहते हैं या सीधा उनके हाथ में कैश देना चाहते हैं। इनमें से कोई भी सरकार ऐसी नीतियां नहीं अपनाती जिससे सभी को नौकरी मिले, रोजगार मिले, अमीर गरीब का फासला थोड़ा कम हो, क्योंकि ऐसी नीतियों से लोगों का वोट नहीं मिलता। हाँ, वोट मिलने का एक और बढ़िया तरीका है, और वो है भव्य राम मंदिर, वही अयोध्या में। आप देखिए कि इस बजट में भी इस बार अयोध्या एयरपोर्ट के लिए 500 करोड़, अयोध्या में तीर्थ यात्रा और पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए 85 करोड़, वाराणसी में नए सांस्कृतिक सेंटर के लिए 180 करोड़ और काशी विश्वनाथ मंदिर के लिए 200 करोड़ रुपए दिए गए हैं। क्योंकि Yogi Adityanath जानते हैं पिछले 6-7 सालों में गोदी मीडिया और व्हाट्सएप ने एक ऐसा राजनीतिक वातावरण बना दिया है कि लोगों को खाने को ना भी मिले फिर भी वो हिंदू मुस्लिम इंडिया पाकिस्तान पर वोट दे देंगे। मैंने इस वीडियो में द प्रिंट वेबसाइट के जिस रिपोर्ट का जिक्र किया था उसी के अंत में यही बात रिपोर्टर ने भी लिखा है कि जितनी भी आर्थिक कठिनाई बेरोजगार लोगों को हो या ना हो, हिंदू गौरव के लिए वो मोदी को ही वोट देंगे। इसलिए आप भी इसी से खुश रहिए, गोदी मीडिया पर मारकाट वाले शो देखिए, हिंदू मुस्लिम इंडिया पाकिस्तान करते रहिए, क्योंकि अब मंदिर तो वही बनेगा, बस रोजगार आपको नहीं मिलेगा।